अस्सलाम वालेकुम students, my name is Mohammad Zohaib and I am your computer science teacher for grade 12। Students, आज जो हम टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं उसमें डेटाबेस की कुछ टर्म्स हैं जो हम पढ़ेंगे, जिसमें views, indexes, user, database administrator और डेटा एडमिनिस्ट्रेटर हैं। तो आइए चलते हैं अपने लेक्चर की तरफ। आज का हमारा जो टॉपिक है उसमें हम, अ, कुछ बेसिक डेफिनेशंस को डिस्कस करेंगे जो कि आपकी बुक में गिवन है, और वो बेसिक डेफिनेशंस हैं, अ, Views की, Indexes की, User और एंड यूज़र की, डेटा एडमिनिस्ट्रेटर की और डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर की। स्टूडेंट, ये जो पाँच छः डेफिनेशंस हैं जो अभी मैंने आपके सामने नाम बोले हैं, ये पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है और कंसेप्चुअल इतनी नहीं है। इसमें सिर्फ हम लोगों ने जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ देखनी है, अ, डेटा एडमिनिस्ट्रेटर की, डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर की, User का क्या काम होता है। बेसिक जो कंसेप्चुअल पॉइंट्स हैं वो हम Views और Indexes में डिस्कस करेंगे। तो आइए सबसे पहले हम Views को डिस्कस करते हैं कि ये Views क्या होते हैं। स्टूडेंट्स, सबसे पहले तो आपने ये चीज़ याद रखनी है कि जो Views हैं ये एसक्यूएल के थ्रू बनाए जाते हैं। SQL stands for structured query language. हम लोगों ने डीबीएमएस के फीचर्स में स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज को डिस्कस किया था और इसी क्वेरी लैंग्वेज को ही यूज़ करते हुए Views क्रिएट किए जाते हैं। अब Views होते क्या हैं, इनका काम क्या है, ये किस मकसद के लिए बनाए जाते हैं, हमने ये चीज़ें पढ़नी है। स्टूडेंट्स, याद रखिएगा कि जब भी टेबल्स में डेटा को स्टोर करवाया जाता है तो डेटा को सेफ भी रखना बहुत ज़रूरी है। अब डेटा को सेफ एंड सिक्योर रखा जाता है फ्रॉम अनऑथराइज्ड पर्सन्स। ये ज़रूरी है कि कोई भी अनऑथराइज्ड पर्सन आपके डेटा में कोई चेंज ना करे, उसको डिलीट ना कर दे, उसको अपडेट या मॉडिफाई ना कर दे। तो किया क्या जाता है कि टेबल को डिस्प्ले कराने के लिए या टेबल में मौजूद डेटा को डिस्प्ले कराने के लिए वर्चुअल टेबल्स बनाए जाते हैं, ताकि उन वर्चुअल टेबल पे किसी भी किस्म के ऑपरेशंस अप्लाई ना हो सके, ना ही डेटा डिलीट किया जा सके और ना ही डेटा को मॉडिफाई या अपडेट किया जा सके। ये जो वर्चुअल टेबल्स हैं ये Views कहलाते हैं, जिनका काम सिर्फ और सिर्फ डेटा को डिस्प्ले कराना होता है। और बेसिकली हम डेटा को डिस्प्ले तो करा रहे हैं वर्चुअल टेबल्स के थ्रू, Views के थ्रू, बट अल्टीमेटली हमारा मकसद क्या है कि हम अपने डेटा को सेफ रखें, डेटा को प्रोटेक्ट करें, डेटा को सिक्योर रखें फ्रॉम अनऑथराइज्ड पर्सन्स और इलीगल यूजर्स, ताकि वो हमारे डेटा को चेंज ना कर सकें। स्टूडेंट, अगर आप स्क्रीन पे देखें तो दूसरे पॉइंट में बताया गया है कि the purpose of using views is purely to keep the data safe and secure from unauthorised और इलीगल यूजर्स। ये बेसिकली इसका काम है और व्यू का काम है डेटा को दिखाना, बट मकसद क्या है कि हमने डेटा को सेफ रखना है, सिक्योर रखना है। क्योंकि ये वर्चुअल टेबल्स हैं और वर्चुअल टेबल पे कोई भी ऑपरेशन अप्लाई नहीं हो सकता। ये ओरिजिनल टेबल से डेटा को रिट्रीव करके वर्चुअल टेबल्स में दिखाते हैं। हम एग्जाम्पल देखते हैं Views की। Views में बेसिकली अगर आप देखें तो डिफरेंट कमांड्स इस्तेमाल की गई हैं और ये कमांड क्वेरी लैंग्वेज की कमांड्स हैं। अभी मैंने आपको बताया कि Views हमेशा क्वेरी लैंग्वेज में बनाए जाते हैं। तो एक एग्जांपल मैंने आपके सामने रखी है जिसमें एक व्यू क्रिएट किया गया है क्रिएट व्यू की कमांड से, और उस व्यू का नाम रखा गया है स्टूडेंट व्यू 1। ये बेसिकली व्यू का नाम रखा गया है कि इस नाम से एक व्यू क्रिएट करो। उसके बाद सेलेक्ट की कमांड है और सेलेक्ट की कमांड में टेबल के एट्रीब्यूट्स के नाम लिखे गए हैं, यानी कि टेबल जो कि एंटिटी का डेटा स्टोर कराता है उसमें जो एट्रीब्यूट्स हैं, जो फील्ड्स हैं, उसके नाम लिखे गए हैं। Select student number, student name, student address, ये एट्रीब्यूट्स हैं। उसके बाद थर्ड जो कमांड है फ्रॉम की, वो कमांड टेबल से डेटा को निकालने के लिए दी गई है, डेटा को रिट्रीव करने के लिए दी गई है। फ्रॉम स्टूडेंट, यानी कि इस नाम का व्यू क्रिएट करो और स्टूडेंट के टेबल से ये ये एट्रीब्यूट्स को सेलेक्ट करो। आगे कंडीशन मेंशन्ड है where student gender is equal to male. Condition क्या है कि स्टूडेंट का जेंडर मेल होना चाहिए। अब ये एक व्यू क्रिएट कर दिया है। अब वो जो व्यू है वो एक वर्चुअल टेबल बनाएगा जो कि इन कंडीशन और इन कमांड्स के अकॉर्डिंगली ओरिजिनल टेबल से डेटा को स्क्रीन पर डिस्प्ले कराएगा, और हम उस टेबल में किसी भी किस्म का कोई चेंज नहीं कर सकते क्योंकि वो वर्चुअल टेबल्स हैं और उस पर कोई भी चेंज नहीं हो सकता। सो, हमारा डेटा जो है वो सेफ रहेगा, हमारा डेटा सिक्योर रहेगा, हमारा डेटा प्रोटेक्ट रहेगा अनऑथराइज पर्सन से। स्टूडेंट, ये थे Views. अब हम डिस्कस करते हैं Indexes को।
स्टूडेंट्स, याद रखिएगा कि जब भी डेटा स्टोर किया जाता है टेबल में तो डेटा को रिट्रीव भी करना पड़ता है, डेटा को फेच भी करना पड़ता है, डेटा को देखना भी पड़ता है। और डेटा को रिट्रीव जब किया जाता है तो यूज़र की डिमांड यही होती है कि वो डेटा स्मूथली और फास्टली जो है वो स्क्रीन पे डिस्प्ले कराया जा सके आफ्टर रिट्रीविंग। इस ऑपरेशन को परफॉर्म करने के लिए Indexes बनाए जाते हैं। ये Indexes भी बेसिकली एक टेबल ही होते हैं और इन टेबल में ओरिजिनल टेबल के की एट्रीब्यूट्स को स्टोर किया जाता है। अब ये की एट्रीब्यूट्स क्या हैं, जैसा कि हमने पहले भी डिस्कस किया है कि वो एट्रीब्यूट जिसको हम कोई की असाइन कर देते हैं, कौन सी की? प्राइमरी की, जो कि यूनिक होती है। जैसा कि एक टेबल में एक एट्रीब्यूट है स्टूडेंट आईडी का, वो यूनिक है, हम इसको प्राइमरी की असाइन कर देते हैं, इसको प्राइमरी की बना देते हैं, तो वो की एट्रीब्यूट बन जाएगा। तो Indexes में टेबल के की एट्रीब्यूट्स को स्टोर किया जाता है और उन्हीं की एट्रीब्यूट्स के थ्रू ही डेटा को फेच किया जाता है। तो स्क्रीन पे अगर आप देखें तो लिखा गया है कि this table contains the key attributes of the table, यानी कि जो मेन टेबल है, ओरिजिनल टेबल है, उसके की एट्रीब्यूट्स इस टेबल में पड़े होते हैं। और ये डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम में बहुत अहम रोल प्ले करता है। हेल्प क्या करता है कि हमारा सिस्टम जो है वो स्मूथली और फास्टली जो है वो रन हो सके, क्योंकि इन्हीं की एट्रीब्यूट्स के थ्रू हम इजीली अपना डेटा जो है वो फेच कर सकते हैं। स्टूडेंट, इसके बाद हम डिस्कस करेंगे यूज़र को और एंड यूज़र को। यूज़र कौन होता है, एंड यूज़र कौन होता है। स्टूडेंट, ये जो यूज़र और एंड यूज़र है, इसके बाद हमने Data Administrator डीए और Database Administrator डीबीए इनको भी पढ़ना है। तो इनमें कोई ख़ास बात समझने वाली नहीं है, हमने सिर्फ इनकी जॉब डिस्क्रिप्शंस पढ़नी है कि इनके काम क्या है, इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या हैं, ये करते क्या हैं। तो स्क्रीन पे मेंशन है कि जो यूज़र है या एंड यूज़र है, ये ऐसा पर्सन होता है जो डेटाबेस सिस्टम के साथ इंटरेक्ट करता है, जिसने डेटाबेस सिस्टम को यूज़ करना होता है। जब डेटाबेस सिस्टम रेडी हो जाता है, बन जाता है, कंप्लीट हो जाता है, तो ऑब्वियसली बात है कोई पर्सन उसके साथ इंटरेक्ट करेगा, उसको यूज़ करेगा, और वही पर्सन यूज़र होता है या एंड यूज़र होता है। फॉर एग्जांपल, अगर मैं आपको मोबाइल फ़ोन की एग्जांपल दूं, अब मोबाइल फ़ोन जब बन जाता है तो वो कस्टमर के पास चले जाता है, कस्टमर उसको यूज़ कर रहा है। अब वो जो कस्टमर है वो उस फ़ोन का यूज़र है, यानी कि एंड यूज़र वही है जो कि उस प्रोडक्ट को यूज़ कर रहा है।
स्टूडेंट्स, ये जो यूज़र है ये डेटाबेस सिस्टम के साथ इंटरेक्ट करते हैं without having any kind of technical knowledge. इनके पास किसी भी किस्म का कोई टेक्निकल नॉलेज नहीं होता, ये सिर्फ डेटाबेस सिस्टम को यूज़ करना जानते हैं, उनमें डेटा को फेच करना या डिफरेंट ऑपरेशंस करवाना जानते हैं। डेटाबेस को किस तरह से बनाना है, मैनेज करना है, मेंटेन करना है, ये जो टेक्निकल नॉलेज है किसी भी किस्म का टेक्निकल नॉलेज यूजर्स के पास नहीं होता। स्टूडेंट, ये जो यूजर्स हैं ये कोई भी प्रोग्राम्स नहीं लिखते, ये कोई भी सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस नहीं लिखते डेटाबेस को बनाने के लिए। इनका बेसिक काम है कि सिर्फ डेटाबेस सिस्टम के साथ इंटरेक्ट करके उस सिस्टम को इस्तेमाल करना। मगर कुछ नॉलेज जो है वो इनके पास ज़रूर होना चाहिए। अब वो नॉलेज जो है वो about the softwares है, वो सॉफ्टवेयर जो हम लोगों ने इंस्टॉल किए हैं सिस्टम को यूज़ करने के लिए, डेटाबेस सिस्टम को इस्तेमाल करने के लिए, या डेटाबेस सिस्टम में कुछ फीचर्स हैं, कुछ प्रोग्राम्स हैं, वो जो फीचर्स हैं उसके बारे में जो नॉलेज है वो यूज़र को लाजमी होना चाहिए। स्टूडेंट, नेक्स्ट जो डेफिनेशन है वो है डेटा एडमिनिस्ट्रेटर की। स्टूडेंट, डेटा एडमिनिस्ट्रेटर की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में डेटा को मैनेज करना आ जाता है कि जब भी डेटाबेस में डेटा को स्टोर करवाया जाता है तो ऑब्वियसली बात है कि वो कंप्लीट डेटा जो ऑर्गेनाइजेशन का है उस कंप्लीट डेटा को जो है वो, अ, हैंडल किया जाता है, उसको मैनेज किया जाता है, उसको कंट्रोल किया जाता है, उसको एक ख़ास फॉर्मेट में स्टोर किया जाता है। ये काम बेसिकली डेटा एडमिनिस्ट्रेटर का है। अगर आप स्क्रीन पे देखें तो लिखा गया है कि data administrator is a person who is responsible for entire data of the organisation, कि ऑर्गेनाइजेशन का जितना भी डेटा है उसका रिस्पॉन्सिबल जो है वो डेटा एडमिनिस्ट्रेटर होता है। और बेसिकली ये पूरे डेटाबेस सिस्टम को कंट्रोल और मैनेज करता है। स्टूडेंट, ये जो डेटा एडमिनिस्ट्रेटर है इसका काम है डेटा स्टैंडर्ड्स बनाना और उनको सुपरवाइज करना। चूंकि डेटा जो डेटाबेस में एंटर किया जा रहा है वो कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस के मुताबिक किया जा रहा है, कुछ स्टैंडर्ड्स के मुताबिक किया जा रहा है। वो जो स्टैंडर्ड्स हैं वो डेटा एडमिनिस्ट्रेटर ही सेट करता है डेटाबेस सिस्टम के मुताबिक। स्टूडेंट, ये जो डेटा एडमिनिस्ट्रेटर है ये कम्युनिकेशन भी करता है यूज़र के साथ जब कभी ज़रूरत होती है। ऑब्वियसली बात है कि यूज़र अगर सिस्टम को चलाना नहीं जानता तो ये डेटा एडमिनिस्ट्रेटर उसे गाइड कर सकता है, उसे कम्युनिकेट करके उसे चीज़ें बता सकता है। स्टूडेंट, सबसे अहम चीज़ जो डेटा एडमिनिस्ट्रेटर करता है वो है डेटा डिक्शनरी को बनाना।
हमने फीचर्स में बात की थी डीबीएमएस के, कि डीबीएमएस में डेटा डिक्शनरी होती है। अब data dictionary contains the data definition rules, data dictionary contains the procedures documents. उन्हीं डॉक्यूमेंट्स, उन्हीं प्रोसीजर्स, उन्हीं डेफिनेशंस के मुताबिक डेटा एंटर किया जाता है। अब वो जो डेटा हमने एंटर करना है अगर उन रूल्स के मुताबिक नहीं है तो ऑब्वियसली बात है कि एरर आएगा। तो जो डेटा डिक्शनरी है ये भी डेटा एडमिनिस्ट्रेटर ही बनाता है। तो आसान अल्फाज में अगर आप इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को समझना चाहें तो आप ये कह सकते हैं कि डेटाबेस में मौजूद डेटा जो कि किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का होता है उसको कंट्रोल, मैनेज एंड मेंटेन करने के लिए जो पर्सन होता है वो डेटा एडमिनिस्ट्रेटर होता है। और जितने भी डेटा स्टैंडर्ड्स हैं या डेटा डिक्शनरीज हैं वो यही पर्सन जो है वो क्रिएट करता है। स्टूडेंट, नेक्स्ट हमारा टॉपिक या हमारी डेफिनेशन जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो है डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर। पहले हमने डेटा एडमिनिस्ट्रेटर पढ़ा, अब हम डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर पढ़ने लगे हैं। इसे डीबीए का नाम भी दिया जाता है, डीबीए डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर। स्टूडेंट, ये जो डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर है ये रिस्पॉन्सिबल होता है डेटाबेस को डिजाइन करने के लिए, इंप्लीमेंट करने के लिए, मैनेज करने के लिए और मेंटेन करने के लिए। यानी कि तमाम तर ऑपरेशंस जो हम डेटाबेस पर परफॉर्म करवाते हैं, चाहे वो मैनेजमेंट के हैं, चाहे वो मेंटेनेंस के हैं, चाहे वो डेटाबेस को कंट्रोल करने के हैं या डिज़ाइन करने के हैं, ये सारे के सारे काम जो हैं ये डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर करवाता है। और डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर ने ही इसको इम्प्लीमेंट भी करना होता है। स्टूडेंट, ये जो डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर है ये टेक्निकली एक्सपर्ट होता है। हमने पहले चूंकि बात की थी कि जो यूज़र है वो टेक्निकली एक्सपर्ट नहीं होता, उसने सिर्फ डेटाबेस के साथ इंटरेक्ट करना है, उसको यूज़ करना है। जबकि database administrator is a person जो कि टेक्निकली एक्सपर्ट होता है, जिसने डेटाबेस को डिज़ाइन करना है, जिसने डेटाबेस को बनाना है, जिसने डेटाबेस पर डिफरेंट ऑपरेशंस परफॉर्म करवाने हैं, ताकि अच्छे तरीके से किसी भी एरर के बगैर डेटाबेस को क्रिएट करके उसमें डेटा स्टोर करवाया जा सके। स्टूडेंट, ये जो डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर है इसके कम्युनिकेशन स्किल्स भी अच्छे होने चाहिए। क्यों अच्छे होने चाहिए? क्योंकि ऑब्वियसली बात है कि डिफरेंट लोगों के साथ इंटरेक्ट करेगा about the development of the system. Student, जो डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर है इसका काम डेटाबेस को ही मैनेज और मेंटेन नहीं करना होता, बल्कि इसके साथ-साथ इसने कुछ मैनेजेरियल लेवल पे भी डिफरेंट काम परफॉर्म करने होते हैं, डिफरेंट टास्क को लेके चलना होता है, और यही इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में आता है। अगर आप स्क्रीन पे देखें तो लास्ट पॉइंट लिखा गया है कि he is also responsible to make sure database access rights To safeguard its security and to maintain the database functionalities. इसकी सिक्योरिटी को, इसके राइट्स को और इसकी फंक्शनैलिटीज़ को बेसिकली जो कंट्रोल करने का काम है वो भी Data Base Administrator का ही होता है। स्टूडेंट, ये थे हमारे आज के टॉपिक्स जिसमें हमने Views को डिस्कस किया, हमने Indexes को डिस्कस किया, हमने User और एंड यूज़र को देखा कि उसके काम क्या हैं, वो क्या करता है, Data Administrator का क्या काम है और Database Administrator का क्या काम है। उम्मीद है कि आपने इसको अच्छे तरीके से समझ लिया होगा। कोशिश करके किताब से लाजमी तौर पे इसको एक दफ़ा रीड कीजिएगा ताकि आप और अच्छे तरीके से इसको अंडरस्टैंड कर सकें। बहुत शुक्रिया। स्टूडेंट्स, ये था हमारा आज का टॉपिक जिसमें हमने कुछ बेसिक टर्म्स डेटाबेस से मुतल्लिक डिस्कस की। उम्मीद है कि आपने इस टॉपिक को अच्छे से समझ लिया होगा। इस टॉपिक को बुक से लाजमी कंसल्ट कीजिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम कीज़ और टाइप्स ऑफ कीज़ को डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।